नमस्कार, मैं अपने फेसबुक लाइव और अपने यूट्यूब चैनल SR ASHOKNAGAR के द्वारा आपके बीच में ऐसे लोगों को लेकर लगातार आ रहा हूँ जो कोरोना की जंग में समाज के लिए बड़े उदाहरण बन रहे हैं, जिनके आत्मबल ने इस बड़ी बीमारी पर फतेह पाई है या जिनके सकारात्मक रवैये के कारण लोग इससे जो है सामने आकर लड़ाई करके जो है मैदान जीत कर आए हैं।
नमस्कार। जी।
आप मेरे साथ जो एक शख्स देख रहे हैं, अभी जो चेहरे आप नकाब उनके साथ में देख रहे हैं, मास्क लगाए हुए हैं, अभी कोरोना पॉजिटिव होकर निकले हैं, आज ही क्वारंटाइन सेंटर से अपने घर पहुँचे हैं। ये है करीब चौरासी वर्ष की इनकी उम्र है, ब्रह्मानंद मिश्रा जी है।
जी।
मिश्रा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत और बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए आपको। पहले तो
धन्यवाद।
तो पहले मैं अपने दर्शकों को आपके बा, आपके बारे में बता देता हूँ कि आप सहराई के निवासी हैं, शिक्षक रहे हैं पूर्व में, और आजकल जो अशोकनगर जिले के जिला शिक्षा अधिकारी हैं आदित्य नारायण मिश्रा, उनके पिताजी हैं।
आप जी। हाँ, हाँ।
एक लंबे समय से सात्विक चरित्र और जो है दिनचर्या जीने वाले व्यक्ति हैं और किस्मत की मार कहिए कि समय का प्रभाव कहिए कि कोरोना ने इनके परिवार को भी अपनी जद में लिया।
जी।
बाबूजी खुद कोरोना पॉजिटिव हुए, माताजी जिनकी उम्र कोई बयासी तिरासी अस्सी के आसपास है वो भी उसमें चपेट में आई।
जी।
इनके एक लड़के जो है शिक्षक हैं वेद नारायण जी, वो भी, और एक नाती आपका जो है वो भी पॉजिटिव रहे।
हाँ।
तो ऐसा करके परिवार के तीन चार लोग पॉजिटिव रहे। उनमें से कुछ लोगों को हॉस्पिटलाइज करना पड़ा, कुछ लोगों को क्वारंटाइन और आइसोलेशन में भी जाना पड़ा। आप इस वजह से आज हमारे साथ में हैं कि बहुत सारे लोग आपको देखते हैं, हमको देखते हैं और सीखना और समझना चाहते हैं कि कोरोना की लड़ाई में पिचासी या चौरासी वर्ष की एक बड़ी उम्र में लोगों को सबसे बड़ी इस समय जो फिक्र है वो बुजुर्गों की है।
हाँ। हाँ।
बाबूजी, सबसे पहले हम आपसे ही जानना चाह रहे हैं कि ये रोग लग कैसे गया आपके परिवार को, कुछ समझ में आया कि कहाँ से आया ये?
देखिए साहब, वैसे तो सब लोग अच्छे तरीके से काम करते हैं, लेकिन
जी।
जहाँ पर ग्रामीणों के बाजार वगैरह होते हैं इकट्ठे जो है, और जो मास्क वगैरह नहीं लगाते हैं और भीड़ भाड़ वाले इलाकों में और लोग चले जाते हैं, ध्यान भूल जाते हैं, इस वजह से ज़्यादा मेरी समझ में आ रहा है।
जी। जी। जी।
वैसे जो है हिम्मत अगर कोई बांधता है और ये कि भाई ऊपर वाली कृपा से जो हो रहा है ठीक हो रहा है, और हम जो है इतनी हिम्मत बांधे कि हमारी इम्यूनिटी, हमारे शरीर की जो ऊर्जा है, क्षमता है, इतनी बढ़ा लें कि कोरोना अपने आप डाउन हो जाए।
जी। जी। देखिए बाबूजी, बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप। छियासी साल की उम्र में जब लोग जो है मानसिक और शारीरिक रूप से अस्वस्थ हो जाते हैं, तब आपकी ये बातें लोगों के लिए बड़ी कारगर साबित होंगी।
जी।
तो पहले हमको ये और बता दीजिए कि कौन-कौन से सदस्य आपके जो है परिवार के कोरोना के जद में रहे या उससे पीड़ित रहे, और कब कब हुए और कितना कितना इलाज और कहाँ कहाँ इलाज हुआ आपका, किस तरह से आप रहे?
जी। हमारी पत्नी और हमारा नाती और हमारा एक बेटा
जी।
तीनों थे वहाँ पे, लेकिन अच्छे ढंग से इलाज भी हुआ वहाँ पे और हिम्मत बनाने वाली टीम अच्छी है।
जी।
अपने यहाँ पे अशोकनगर की जो टीम
तो मुझे मुझ, जी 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 जी। तो सबसे पहले ये बताइए कि सबसे पहले आपके परिवार में ये शिकायत किसको हुई और कैसे इलाज किया, कैसे डिटेक्ट किया उसको?
बहुत अच्छी हिम्मत बनाने वाली टीम है।
सबसे पहले किसको ये रोग समझ में आया था आपको,
सबसे पहले वेद नारायण को समझ में आया।
जो आपके पुत्र हैं?
हाँ।
फिर आप लोगों की जांच की गई।
हाँ, फिर बातचीत होती रही कि क्या बात है, ऐसा ना हो कि अपने ऊपर अटैक हो जाए।
जी।
लेकिन इतनी बात है कि हिम्मत बांधे रहो और ये भी ध्यान रखो कि भगवान जो है सब सही करता है, लेकिन हिम्मत बांधे रहो, अपनी इम्यूनिटी बढ़ाए रहो, खा खाते पीते रहो और सकारात्मक रवैया बनाए रखो।
अच्छी बात है। जी। जी। अच्छा, तो आप जब पॉजिटिव आए और आपके साथ में माताजी भी पॉजिटिव आई और आपका एक नाती भी पॉजिटिव आए, तो फिर आपको घर से जो है जाना पड़ा, तो कहाँ रहे, कितने दिन रहे और क्या स्थितियां रही वहां, कैसा इलाज मिला आपको, कैसी व्यवस्थाएं थी?
हाँ। हाँ, वहाँ पे वो ही अपना आदित्य नारायण है वहाँ पे, हॉस्पिटल में ही गए वहाँ पे, तो आठ दस दिन जो है वहीं पर रहे और उन लोगों ने भी सहयोग किया और गांव अपने कर्मचारियों ने बहुत सहयोग किया और हिम्मत बनाने वाले भी बहुत थे और अपन जी।
जी। कहाँ कहाँ अशोक अश, ASHOKNAGAR में आइसोलेशन सेंटर में रहे जो तुलसी सरोवर के पास है उसमें?
जी जी जी, उसमें भी रहे और हॉस्पिटल में भी रहे।
तो तो बीच में कुछ स्वास्थ्य में कोई परेशानियां या किसी तरह की कोई दिक्कत है, बुखार वगैरह या कोई और दूसरी परेशानी आपको रही क्या?
नहीं नहीं, कोई को, कोई परेशानी नहीं आई, दवाएं वगैरह दे जाते थे, कोई परेशानी नहीं आई।
जी।
हाँ।
मगर आपके बेटे को तो हॉस्पिटलाइज होना पड़ रहा था, उनको इंजेक्शन भी लगे, उनकी जो है ऑक्सीजन लेवल भी कमजोर हो गई थी।
हाँ, हो गई थी कमजोर उनकी, तो उनको जो है हो सकता है सजेशन ऐसा न मिल पाया हो किसी के द्वारा।
जी।
वैसे जो है सुझाव यदि कोई अच्छे मिल जाते हैं तो निश्चित तौर पर अपने लिए बहुत कुछ लाभ होता है।
जी। जी। तो बाबूजी कितने दिन रहे आप उसमें आइसोलेशन सेंटर में?
हम जो है दस बारह दिन रहे।
वो कब पहुंचे घर आप?
हम घर आज ही आए।
तो अभी घर में क्या और दूसरे लोगों से आपको बच के रहना पड़ रहा होगा, क्योंकि घर में बैठकर भी आप मास्क लगाएं?
नहीं, आ, आ, सब लोग अलग हैं। चौदह दिन तक डॉक्टरों ने बताया कि चौदह दिन तक जो है आप हटके रहना, तो चल रहे हैं।
हम्म।
हमारी पत्नी, हम और वो हमारा नाती सब, और वेद नारायण जो है उनका पूरा टाइम हो ही गया है।
जी। जी जी जी।
हाँ।
तो ये बताइए, आप तो शिक्षक भी रहे हैं और बताते हैं लोग बाग के रामलीला में व्यास की गादी पर आप लंबे समय तक चंदेरी में विराजते रहे।
तो अब ये जो दौर आया है कोरोना का बड़ा कठिन है और आप जैसे लोग इस समाज के लिए बड़े मार्गदर्शक और प्रेरणादायी हो सकते हैं।
जी।
तो अब आप तो इसकी खुद की जद में आ गए, इसने आपको खुद संक्रमण कर दिया। तो अब आप ये बताइए कि अब नए बच्चों के लिए या और आपसे कम उम्र के लोग जो पॉजिटिव हो रहे हैं, वो किस तरह की चीज़ें रखें अपने बीच में और आत्मबल को कैसे बढ़ा सकते हैं? अब ये बताइए, इससे लड़ने के क्या उपाय आप बता रहे हैं?
ऐसा है, मनोबल की कमी ते से ही सब कुछ बात होती है। अच्छा, आध्यात्म से पूरी तौर से नाता कमजोर पड़ गया है मेरे समझ से तो।
जी। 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 बनाए रखें। जी, जी, जी।
आध्यात्म एक ऐसी चीज है कि पूरी तौर से अगर उसके ऊपर सहारा लिया जाए तो मनुष्य को कोई परेशानी नहीं आती। और अगर मान लो कि
तो मतलब आप जी।
हाँ हाँ,
ब, जी।
अगर ऊपर वाले की कृपा से जानते हैं कि भगवान तो है, वो सर्वशक्तिमान है, सब कुछ है, लेकिन हम और आप किस विधि से उन नियमों का पालन करते हैं जो यम नियम प्रत्याहार जो अपने यहाँ पे बताए गए हैं, जो नियमावली, उस नियमावली के विपरीत यदि कोई कार्य हो जाता है तब ये परिस्थिति निर्मित होती है।
जी। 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 हम्म। जी। हम्म। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि अगर आप आध्यात्मिक रूप से रहते हैं, धार्मिक रूप से रहते हैं, भजन पूजन और ईश्वर के प्रति नित्य जो है प्रार्थना में रहते हैं, तो आत्मिक रूप से मजबूत रहते हैं और ऐसी अगर विषम परिस्थिति आती है तो आप मजबूती से इसका मुकाबला कर लेते हैं।
हम कर लेते हैं बस, हम उन्हें ना से रोग मिटे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत वीरा।
<laughs> भाई आपको देखकर लग भी रहा है चौरासी वर्ष की उम्र में आपने जो लबरेज है पूरी शक्ति से और ऊर्जा के साथ में, मैं दरअसल इसीलिए आपको यहाँ लेकर आया हूँ। मैंने बहुत सारे दर्शक इसको देख रहे हैं दोनों प्लेटफॉर्मों पर। तो हम ये चाह रहे हैं कि जो लोग कोरोना के कारण जो भय और डर का माहौल है इस समय, लोगों में जबरन की इसको लेकर जो भ्रांतियां हैं उन पर कुठाराघात किया जाए।
जी। जी।
सबसे पहले रोग से लड़ने के लिए अंदर से मजबूत करने की बात हो रही है, तो आप जैसे लोग तो बड़े उदाहरण उदाहरण बन सकते हैं।
सही बात है
तो बताइए अपने अनुभव लोगों को कि कैसे आप इस संकट से जो है जूझे और बाहर निकले।
भाई। उस शक्ति का हमेशा आवाहन करना चाहिए जो अजर शक्ति है और इस संसार को चला रही है, दृश्यमान भी है, अदृश्यमान भी है, और जिस भाव से आप लेखो, लेकिन इतनी बात जरूर है कि उसको मानना पड़ेगा।
जी। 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 जी।
कोई सी भी चीज बगैर माने हुए नहीं होती।
अच्छा।
आपने पूरा अपने मनोबल को दे दिया, भगवान के चरणों में समर्पित कर दिया कि आप ही तो करने वाले, हम क्या कर सकते हैं। अब ये ये चौपाई तक, हाँ हाँ, जो चौपाइयां वगैरह रामायण में दी हुई हैं, उनमें जो है मेरी समझ से तो हर चीज का निदान है।
तो जब आप जी हाँ बताएं, बता चौपाई बताएं। जी। जी।
आपने तो रामचरितमानस को साध्य कर लिया है, पूरा बरसों पर उस पर तपस्या की है। तो आप मुझे एक चीज़ ये बताइए कि जब आप पॉजिटिव हुए तो मन में नकारात्मक ख्याल आए कि ये लगा कि हाँ हम तो इससे निकल जाएँगे, कोई बड़ी चीज़ नहीं है ये जो है, या ऐसा लगा कि डर लग रहा हो कि पता नहीं अब क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा?
जी। हम नहीं, केवल ये लग रहा था हमारे लिए कि ये पूरी तौर से जो है अपने यहाँ पे फैल जाएगा और जनता में जो है इतना विश्वास नहीं है, जनता में जो है एजुकेशन की इतनी कमी है कि सब कुछ बताते हुए भी टीवी में हर हर जगह जो है इसका उपचार और इसका प्रचार प्रसार होते हुए भी लोगों की समझ में नहीं आ रहा है, इस बात का ज़रूर दुख था।
जी। हाँ। जी। पर जी। दुख इसलिए होता है कि मैं भी ग्रामीण क्षेत्र के परिवेश से आता हूँ, आप भी गाँव के ही लोग हैं। हम अभी भी देख रहे हैं कि आप पॉजिटिव होने के बाद सकारात्मक बने हुए हैं, उससे बाहर भी आ गए, मास्क लगाए हैं, घर में अलग अलग रह रहे हैं, मगर जो लोग बिल्कुल जद में नहीं है, इसके बाद भी खुले में घूम रहे हैं, क्या स्थिति है सहराई की?
जी। जी। नहीं तो सब घूम रहे खुले में, अगर मान लो कि अगर कुछ देखें अपन तो वो जल्दी चल देते हैं, बगैर मास्क के ही चल देते हैं
अच्छा।
कि कोई बात ही ना कर पाए। और आज जैसे सोमवार था, आज जो है भीड़ भड़का, हालाँकि पुलिस की भी सख्ती रही और अब बहुत ज़्यादा सख्ती चल रही है, लेकिन अपने यहाँ पर जो है अब काबू में तो है।
जी। जी।
हर व्यक्ति जो है इसके बारे में समझने लगेगा है कि किसी को भी हो सकता है और कभी भी हो सकता है, वो हमारी असावधानी से ज़्यादा होगा।
जी। जी। ओके। हाँ, आप लोग तो बुज़ुर्ग हैं, घर से निकलते नहीं है, फिर भी हो गई। तो अब मुझे एक चीज़ और बताइए, अभी आपने कहते कहते शुरू में एक बात करी थी कि जब आप पहुँचे, आपके लड़के पहुँचे, तो अस्पताल की व्यवस्थाओं से आप बड़े संतुष्ट नज़र आ रहे हैं, लोग बड़े खिन्न नज़र आ रहे हैं, आंदोलन की बात कर रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, मगर आप कह रहे हैं कि वहाँ जो काम कर रहे हैं, स्टाफ के लोग हैं, वो अच्छे से ट्रीट कर रहे हैं।
जी। नहीं ए, नहीं, जहाँ तक हम पहली बार पहुँचे तो लोगों ने जो है अच्छा रिस्पॉन्स दिया और तत्काल जो है जिस ढंग से ट्रीटमेंट होना चाहिए, जो एक शुरुआत में आते हैं उनका व्यवस्थित तरीके से ट्रीटमेंट भी हमारी समझ में तो आया।
जी। जी।
और इसके बाद जो इस तरफ लेकर के आए जे तुलसी सरोवर और उसके वहाँ पे, तो यहाँ भी और बहुत अच्छा अरेंजमेंट था।
जी। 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 तो देखिए दर्शक अभी जिसको देख रहे हैं या सुन रहे हैं, जो चाहे आइसोलेशन सेंटर में हो या हॉस्पिटल में हो, कोविड वार्ड में रहे हो, वो लोग इन बुज़ुर्ग की बात को समझिए कि अस्पताल में लोग जो काम कर रहे हैं वो बहुत मेहनत कर रहे हैं।
हाँ। जी।
इनमें इनके अनुभव तो दोनों जगह के रहे हैं, वो अस्पताल में भी रहे हैं और कोविड सेंटर में भी रहे हैं, तो दोनों जगह इन्होंने वहाँ काम करके देखा या रह के देखा, लोगों को काम करते देखा है।
हाँ।
बाबूजी मैं कुछ और दो नाम आपको पढ़ के बता रहा हूँ।
हाँ।
बीते वर्ष जो है कोविड जब आया था पहली पहली साल में, तो आपकी जो उम्र है लगभग उसी उम्र के और उस उम्र की आसपास की दो महिलाएँ थी।
जी।
हमको अभी जिला चिकित्सालय से जो नाम मिले हैं उस समय के जो कोविड प्रभारी हैं, एक कपूरी बाई पत्नी परमाल सिंह रजक है, इनकी उम्र पिचासी वर्ष की रही है और ये ईसागढ़ से ताल्लुक रखती थी।
हम्म। जी।
ये पंद्रह नवंबर को जो है भर्ती हुई थी और इक्कीस को वापस हुई, यानी सात आठ दिन ये कोविड सेंटर में रही, उम्र पचासी वर्ष की थी।
जी। जी।
इसके बाद इन्होंने कोरोना की जंग को हराया और घर वापस गई। तो ये चीजें बताती हैं कि पचासी वर्ष की एक ग्रामीण महिला अगर इससे जीत सकती है तो किसी को भी इससे पार पाया जा सकता है। इसी तरह एक और महिला का नाम हमारे बीच में है, ये हरभजन कौर है, पत्नी बहादुर सिंह, इनकी उम्र अस्सी वर्ष है। ये पठारी की है मुंगावली, और पिछले वर्ष ये भी संक्रमित हुई थी, इनको भी आइसोलेट किया गया था और करीब करीब सितंबर के महीने में पहले सितंबर को आई थी और आठ सितंबर तक वहां रही थी।
हम्म।
तो मैं असली में आपको अस्सी पचासी या चौरासी साल के लोगों को लेकर इसलिए लेकर आ रहा हूं कि अब जो तीस बत्तीस से लेकर साठ पैंसठ साल तक के लोग जो आइसोलेशन में और कोविड में जा रहे हैं वो मानसिक रूप से मजबूत रहे।
हम्म।
आप लोगों को देखें कि जब इतनी बड़ी उम्र में आप इससे इतनी आसानी से पार पा सकते हैं तो उनके लिए तो ये चुटकियों का खेल हो सकता है।
बहुत बड़ी बात है साहब जी, यदि ये मन में सोच लिया जाए तो
जी। जी।
दृढ़ता होने चाहिए कि जो परमात्मा करता है वो सही करता है और नियमानुसार हमें व्यवस्थित काम करना चाहिए।
जी।
प्रकृति के विरुद्ध आचरण किसी प्रकार का ना हो, ना खान पियन व्यवहार, ये सब चीजें जो है बर्ताव सब बहुत सुलझा हुआ हो, सकारात्मकता लिए हुए चारों तरफ का वातावरण हो, तभी हमारे यहाँ पे सुख संपदा और आपस में प्रेम भाव का प्रादुर्भाव हो सकेगा।
जी। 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 अच्छा, आप तो गाने बजाने लोग वाले लोग भी हैं, संगीत में भी रुचि रखते हैं। अगर कोई ऐसी चीज आपको याद आ रही हो जो आज मोटिवेट कर सको आप जनता को और सुनाना चाहे तो उसको सुना दीजिए, याद कर लीजिए। तब तक तब तक मैं एक सवाल और आपसे पूछ लेता हूं, अगर आपको याद आ जाए तो अभी थोड़ी देर में हम जब आखिरी में जाएंगे तब सुना के जाइए कि जब आप वहां रहे कोविड सेंटर में भी और आइसोलेशन सेंटर में भी, तो दोनों जगह जो लोग इस समय भर्ती हैं उनको चारों तरफ आप देख रहे हैं तो उनकी परिस्थितियां क्या है?
जी। हाँ हाँ ठीक है। हाँ।
कि कोविड में क्या हो रहा है किसी को पता नहीं है वहां, तो वो लोग घबराए हुए हैं कि तनाव में है या आप जैसी स्थितियों में है, तो वहां के क्या हालात हैं?
नहीं तो वहां पर जो है एक दूसरे के प्रति सहानुभूति है, अगर कोई बोलना चाहे तो उसको सुझाव भी मिलता है।
जी। जी।
अब लेकिन कोई चुपचाप बैठा रहे और वो जी सोच ले गए, एक भयभीत सा बना रहे, वो किसी से बातें ना करना चाहे।
अच्छा। हाँ।
तो एक
कुछ लोग हैं ऐसे जो भय में हैं, कुछ लोग दिखे आपको वहां ऐसे भय में?
हाँ देखिए, ऐसे लोग आसपास में जो रहते हैं चुपचाप चले जाते हैं, आते हैं तो मतलब उनको कुछ अपने आप में ऐसा भय सा महसूस हो रहा है, वो होता है, वो सोचते रहते हैं।
जी जी।
तो साहब दो पंक्ति
स्वाभाविक भी है बीमारी में। जी, दो पंक्तियां आप अर्ज कर दीजिए, मेरे निवेदन आपसे।
अच्छी बात है साहब।
जो आए काम औरों के, उसे इंसान कहते हैं। पराया दर्द पहचाने, उसे इंसान कहते हैं।
जी।
जो आए काम गैरों के, उसे इंसान कहते हैं। ये दुनिया एक उलझन है, यहाँ पग पग लगे ठोकर। कोई हंस हंस के जीता है, कोई जीता है रो रो कर। जो मुश्किल से ना घबराए, उसे इंसान कहते हैं। ये दुनिया ये दुनिया है कभी इंसान, ये कभी इंसान है निर्धन, कभी इंसान है धनवान। और जो मुश्किल से न घबराए उसे इंसान कहते हैं। जो आए काम गैरों के उसे इंसान कहते हैं। आ पर हित सरस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अजमाई। पर हित बस जिनके मन माही,
जी।
तिनको जग दुर्लभ कछु नाई। जो आए काम औरों के उसे इंसान कहते हैं। पराया दर्द पहचाने उसे इंसान कहते हैं। जय श्री राम।
जय श्री राम। और बहुत अच्छा लगा आपसे बातचीत करने के बाद। और वो लोग जो कोविड के जद में है, कोविड के जो है संक्रमण के बीच में है, उनके लिए आप जैसे लोग बहुत महत्वपूर्ण है, आप जैसे लोगों की बातचीत बहुत महत्वपूर्ण है। वो आपके से सुनकर, आपकी बातों को समझकर इस बात समझ सकते हैं कि किस तरह से इससे लड़ा जा सकता है, इसको कैसे हराया जा सकता है।
जी।
मैंने एक बड़ी अच्छी बात नोटिस की है कि आप तो खुद जो है मास्क लगा के बैठे हैं, आपके पीछे कोई सज्जन है वो घर में है मगर वो भी मास्क लगाए हैं। जब आपके वो नाती थे प्रणब, मैं जो उनसे जो इसके लिए लाइव के लिए कंसल्ट कर रहा था, तब वो भी कोविड के फॉलो कर रहे थे, मास्क लगाए हुए थे। तो जागरूकता और सकारात्मक के साथ में शिक्षा का एक अपना महत्व होता है और शिक्षित परिवारों में, शिक्षित व्यक्तियों में उम्मीद की जाती है कि आप घर रहें और सामान्य परिस्थितियों में भी अगर इस तरह की कोविड पालन कर रहे हैं चीजों का, तो निसंदेह ये बड़ी चीजें नहीं है कि आप लोग इनसे पार पा जाएं।
हाँ हाँ।
पूरे परिवार से और आप सबके लिए मेरी बहुत शुभकामनाएं कि जल्द इससे दूर आए, कोरो-, कोरोना को हरा कर और इस समाज के लिए आप नया आदर्श बने। आप हमारे साथ जुड़े, आपको बहुत बहुत धन्यवाद।
वाह, धन धन्यवाद। ये बालक भी जो है संगीत से जुड़ रहा है कि स्वर में ही ईश्वर होता है।
जी जी।
आत्मा का सीधा संबंध जब परमात्मा से हो जाता है, वो मिलन होता है, वो ही है।
जी जी। जी।
परहित सरस धर्म नहीं भाई, हमेशा दूसरे का भला सो, भला सोचिए, आपका भला होगा।
चलिए,
और किसी दूसरे का बुरा सोच
बहुत अच्छे विचार हैं आपके, आपके साथ जी जी आपके साथ मैं फिर बीच बीच में आता रहूंगा।
जी
बहुत अच्छे विचार लगे और आपसे बात करके मुझे बहुत अच्छा लगा। मतलब मेरे जैसे आदमी को खुद अच्छा लग रहा है, तो जो बीमार है, रोगी हैं, दुखी हैं, वो तो और अच्छा लगेगा ही उनको। तो मैं फिर आपको कभी कभार परेशान करता रहूंगा।
भाई ये आदित्य ने कहा था, आदित्य आदित्य स्वयं जो है साहब साठ इकसठ साल के आदित्य हो गए।
जी। वो सितंबर में रिटायर होने वाले हैं और आप उनके पिताजी हैं, तो मैं समझ सकता हूँ कि आपकी उम्र, उम्र इतनी बड़ी उम्र में, इतनी लंबी चौरासी पचासी साल की उम्र में आप में जो जीवटता है उसे देखकर बहुत अच्छा लगता है।
हाँ,
आप मेरे साथ जुड़े, अच्छा लगा मुझे।
अरे साहब,
बीच बीच में फिर था।
अरे वाह, धन्यवाद आपके लिए।